नमस्कार मैं गोविंद कुमार स्यखपूरा जिला अंतरगत जैरामपुर थाना छेत्र में मंगलबार को एक दुखत घटना सामने आई है यहां जानकारी मिली कि जैरामपुर थाना छेत्र में नोनिया नदी के पास एक बच्ची का सव भिछे नभी नवस्था में पाया गया है जानकारी मिलने के बाद परसासन मामले की छानवीन करने में जुट जाती है आपको बता दें कि यहां जो मामला प्रेम परसंग से जुड़ा हुआ है छात्रा मैट्रिक का एकजाम में अनुतिर्ण होकर इस बार भी मैट्रिक का एकजाम देने बाली थी हाला कि उनके परि किसी की दविस में आकर इस तरह का जो बात है वह कह रहे हैं जब इसकी जानकारी हमने ASP से लिया तो उन्होंने बताया कि मामला प्रेम परसंग से जुरा हुआ है और यह घटना जो है वह प्रेम परसंग के बाद ही किसी की जानकारी में होने के बाद घटना को अंजाम दिया गया है मामले की छानवीन की जा रही है इस घटना के बाद पेपर में भी इस घटना को लेकर छपा था कि यहां पर जो यह नदी है इसी नदी के बीच उसको जला दिया गया है और उसको यहां पर फेक दिया गया है हाला कि मामला जो परसातन है वो हनु संधान कर रही है उसके बाद ही सारी सचाई का खुलासा को पाएगा